बच्चों, कैसे हो आप सब? सब ठीक? तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। बच्चों, तुम मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी जल्दी पहले सब्सक्राइब करो और फिर हम आज की कहानी शुरू करेंगे। अगर तुम सब्सक्राइब नहीं करते हो तो मैं तुम्हारे लिए और नैतिक कहानियाँ कैसे बना सकती हूँ, इसलिए अभी कर दो। क्लिक क्लिक क्लिक। अच्छा चलो आज की कहानी शुरू करते हैं। इंद्रधनुष रंगकारी। कहानी शुरू होती है एक छोटे से गांव में, जहां एक आदर्श और ईमानदार कला कलाकार रहता था, रजत। रजत की खासियत यह थी कि उसने कभी भी अपने चेहरे पर मुस्कान नहीं छोड़ी और वह हमेशा लोगों के दिलों को बहुत ही सुंदर रंगों से भर देता था। एक दिन गांव के बच्चे रजत के पास गए और पूछने लगे, भगवान ने तुम्हें इतने सुंदर रंगों का रहस्य कैसे पता किया है? रजत ने मुस्कुराते हुए कहा, मेरा रहस्य है मेरी पोशाक में छिपा हुआ। बच्चे आश्चर्यचकित हो गए और उन्होंने पूछा, कैसे? रजत ने बताया, हर दिन मैं एक नया रंग चुनता हूँ और उस रंग के अनुसार अपनी पोशाक तैयार करता हूँ। फिर मैं गांव में घूमता हूँ और उस रंग की बातें शेयर करता हूँ। इससे सभी लोग खुश हो जाते हैं और गांव में हमेशा खुशियों का माहौल बना रहता है। बच्चों ने भी रजत की तरह अपनी पोशाकें बनाना शुरू की और गांव में रंग बिरंगे समर्थन दिखाया। इससे गांव में एक नया आत्मविश्वास उत्पन्न हुआ और लोग अब अपने आत्मसमर्पण को बढ़ावा देने लगे। एक दिन एक बुजुर्ग आदमी ने रजत से कहा, तुम्हारी यह रंग बिरंगी पोशाकें मेरे दिल को बहुत खुश कर देती हैं। क्या तुम मेरे लिए एक विशेष पोशाक बना सकते हो? रजत ने मुस्कराते हुए कहा, बिल्कुल, धन्यवाद। रजत ने उस बुजुर्ग के लिए सबसे सुंदर रंगों की पोशाक बनाई और उसे दी। बुजुर्ग ने पहनी और उसने कहा, तुमने मेरे जीवन को रंगीन बना दिया है। इसके बाद गांव वाले सभी लोग रजत से रंगीन पोशाकें बनवाने लगे और उन्हें गर्व से पहनने लगे। रजत का यह कारनामा गांव को एक नया दृष्टिकोण दिखाने में सफल रहा। कहानी यह सिखाती है कि जीवन को रंगीन बनाने के लिए आत्मसमर्पण और प्रेम से भरा होना चाहिए। छोटे छोटे कार्यों में ही बड़ी खुशियां हैं और अगर हम अपने कला को अच्छे कार्यों में लगा देते हैं तो हम अपने आसपास के लोगों को भी प्रेरित कर सकते हैं। छालो यार, मस्ती करके शेयर करो और सब्सक्राइब हो जाओ। ऐसे ही अपडेट्स के चक्कर में पड़ते रहो, धमाल मचाते रहो।